हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपना चैनल technicalkafi यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज इस वीडियो में हम एक मैनुअल स्टेबलाइजर को किस तरह से कंप्लीट वायरिंग किया जाता है वो सीखने वाले हैं। वीडियो में आप शुरू से लेकर लास्ट लास्ट तक दोस्तों आप जरूर बने रहिए, आपको कम्प्लीटली स्टेबलाइजर वायरिंग करना आ जाएगी। दोस्तों अगली वीडियो में हमने एक बनाया था वन सी relay के साथ ऑटो रिवर्स सिस्टम वाला, लेकिन इस वीडियो में हमने बनाएंगे टू सी relay के साथ ऑटो रिवर्स सिस्टम वाला एक मैनुअल स्टेबलाइजर का कनेक्शन। दोस्तों इस वीडियो में आपको सिर्फ प्रैक्टिकली वायरिंग करके दिखाऊंगा। नेक्स्ट और एक वीडियो आएगी जिसमें हम आपको डायग्राम की मदद से इसका पूरी कनेक्शन समझा दूंगा। इसमें आपको प्रैक्टिकली सिर्फ देखने को मिलेगी। तो आइए दोस्तों हम सीख लेंगे, लेकिन उससे पहले आपको कुछ इसके बारे में जानना चाहिए। जैसे कि दोस्तों इसमें जितने भी पार्ट्स लगाई जाती है वो स्टेबलाइजर के कैपेसिटी के हिसाब से दोस्तों लगाई जाती है। सब कुछ एम्पियर के हिसाब से दोस्तों इसका नापा जाता है। इसमें जितने भी पार्ट्स होती है वो अलग अलग लिया जाता है, लेकिन नाम सिर्फ उसका सेम होती है दोस्तों, लेकिन एम्पियर अलग अलग होती है। उसके लिए भी एक वीडियो हम बना देंगे कितने स्टेबलाइजर में कितने एम्पियर का आपको चाहिए। सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ पे देखिए हमारा रेगुलेटर स्विच है जिसको हम घटा बढ़ा के वोल्टेज कमा बढ़ा कर सकते हैं। ये हमारा रेगुलेटर स्विच है। यहाँ पे आप देख सकते हो एक टू सी ओ relay है जिसमें आपको सिक्स पोल रहेगी। ये टू सी ओ relay है। ये हमारा दोस्तों एक बारह जीरो बारह वोल्ट ट्रांसफार्मर है जो बारह वोल्ट सर्किट को ऑपरेट करने के लिए लगाई जाती है। आप चाहो तो ट्रांसफार्मर के बारह वोल्ट भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन वो सबसे बेटर होती है अलग से लगाने से। एक बारह वोल्ट किट है दोस्तों, इसका मॉडल आप देख सकते हो। और ये बारह वोल्ट सर्किट बोर्ड है ऑटो कट करने के लिए स्टेबलाइजर को। यहाँ पे हम एक कैपेसिटर भी यूज़ करेंगे जिसका वैल्यू होगी हज़ार यू एफ ट्वेंटी फाइव वोल्ट का। आपको टू एम्पेयर का एक चाइना relay भी चाहिए, वन सी ओ relay वाला है। उसके बाद आपको देखिए इसमें टोटल आपको फाइव पिन दिखाई देगी क्योंकि एक वन सी ओ relay है, एक चाइना relay. इधर पे आपको कुछ वायरिंग वायर लेना है, चौदह छत्तीस इसका क्वालिटी आप देख सकते हो इसका नंबर, और बहुत ही अच्छी वायर है ये, आप इसको वायरिंग करने के लिए यूज़ करेंगे। उसके चाहिए आपको सोल्डरिंग रंग, कुछ चाहिए आप दोस्तों सोल्डरिंग पेस्ट और एक सोल्डरिंग आयरन। दोस्तों हमने यहाँ पे थर्टी फोर एम्पियर का एक कटआउट यूज़ किया है जो फ्यूज़ के रूप से काम करेगी, और दो आपको यहाँ पे दोस्तों सॉकेट भी लेना है जो पंद्रह एम्पियर का यहाँ पे है। आप देखिए दोस्तों ये हमारा एक रीसेट बटन है। अगर ऑटो कट हो जाने पर इसको हम प्रेस करेंगे तो ऑटो कट कट जाती है। तो एक रीसेट बटन है, इसको हम ऑफ पुश बोलते हैं। अगर इसको प्रेस करते हैं तो इसका जो कैपेसिटी है वो यहाँ पे कट हो जाती है। और एक ऑन पुश है ये वाला है। इस इन दोनों में दोस्तों फ़र्क आप देखिए, एक यहाँ पे माइनस वाला आपको दाग दिखाई देगी, लेकिन ऑफ पुश में दोस्तों आपको गोलाई वाला दाग रहेगी।
हम वन पुश यूज़ करेंगे दोस्तों मीटर को शो करने के लिए। और यहाँ पे एक अपर डुपर लगाई जाती है दोस्तों, लेकिन यहाँ पे हमें अप डाउन करने के लिए कोई भी अपर डुपर नहीं लगाएंगे, उसका कोई ज़रूरत नहीं। यहाँ पे मेन लाइन चलने के समय आपको ग्रीन लाइट दिखाई देगी, तब आपको मालूम है मेन लाइन, और जब ऑटो कट हो जाएगी तो रेड वाला बल्ब जलेगी। अब यहाँ पे दोस्तों जो छोटा वाला टांग होगी यानी माइनस वाला, उस दोनों को आप आपस में इस तरह से ज्वाइन कर देंगे। अब यहाँ पे देखिए आपको चार हज़ार सात डायोड चाहिए कुछ, और आपको कुछ लेना है दोस्तों रेजिस्टेंस दो सिक्सटी फाइव ओम्स का। और यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम वायरिंग किस तरह से करेंगे। जो लास्ट में हमारा दोस्तों लूप निकल के आती है सबसे लास्ट में, बहुत ही एक नंबर लूप, और उसको हमको यहाँ पे एक नंबर लिखाई देगी, वहाँ पे लगा देना है। उसके बाद दो नंबर को तीन नंबर को इस तरह से लगा देना है, नंबर यहाँ पे लिखाई रहेगी। जो फास्ट में दोस्तों लूप निकालती है बहुत ही एट नंबर लूप, उसको आपको सबसे आठ नंबर में लगाना है। और जो लास्ट में लूप निकालती है दोस्तों बहुत ही हमारा एक नंबर लूप, ये आपको ध्यान रखनी है। अगर इसके बारे में अच्छी तरह जानना चाहते हैं तो इसके लिए आपको stabilizer wiring के बारे में जानना चाहिए, उसके डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, वहाँ से जाकर आप transformer winding देख सकते हो, उसमें आपको आसानी से समझ में आ जाएगी। यहाँ पे दोस्तों हमने देखिए जो एक नंबर पोल है वहाँ से येलो कलर लगा दिया है, और जो एक पी लिखाई देगी दोस्तों वहाँ पे हमने एक रेड कलर का वायर लगाया दिया है इनपुट के लिए, और जो एक नंबर से आती है येलो वाला वो होती है हमारा आउटपुट के लिए। तो सबसे पहले हम दोस्तों देखिए रेजिस्टेंस लगा देते हैं जो एलईडी बल्ब है, ताकि जो रेजिस्टेंस लगाई जाती है ताकि हमारा एलईडी बल्ब ना कटे, तो यहाँ पे हमने लगा दिया। उसके बाद यहाँ हमारा सबसे जो टू सी relay है दोस्तों, इसका कनेक्शन करने वाले हैं सबसे पहले। तो यहाँ पे हम एक जंपर लगाएंगे बाईपास लाइन के लिए। तो यहाँ पे देखिए नीचे वाला जो दो पॉइंट होती है यानी एनओ एनओ पॉइंट दोस्तों, एनओ पॉइंट पे हमने जंपर लगा दिया। अब देखिए जो एक नंबर लीड से हमारा एक येलो कलर निकल के आती है जो आउटपुट के लिए, वो हम ऊपर में एक एनसी पॉइंट पे लगा दिया। उसके बाद जो दूसरा आती है दोस्तों जो हमारा इनपुट के लिए यानी पी वाला दिखाई देगी आपको, उस पी में जो पोल है वहाँ से जो वायर आती है वो हमारा इनपुट के लिए, तो उसको हमने भी एनओ पे लगा दिया दूसरी पॉइंट में। आप देखिए दोस्तों अच्छी तरह से देखिए, जो हमारा नीचे वाला पॉइंट है उसको हम वहाँ से एक वायर सोल्डरिंग करके ले आएंगे बल्ब के लिए, और जो आउटपुट का लिए है दोस्तों वहाँ से हमें ग्रीन वाला के लिए लेके आएंगे। तो देखिए जंपर के लिए वहाँ से एक लगा दिया हमने रेड बल्ब पे, और जो ग्रीन वाला हमने है दोस्तों जो एनो एनो पॉइंट है ऊपर में आउटपुट, वहाँ से हमने ग्रीन पे लगा दिया। अब यहाँ पे देखिए ये न्यूट्रल पॉइंट है, यहाँ पे दो तीन बार लगाया है, एक इनपुट पे न्यूट्रल और आउटपुट पे न्यूट्रल के लिए कॉमन है। और ये हमारा प्राइमरी वाइंडिंग से आती है, और एक, एक मिही वायर लगाया है जो हमारा ट्रांसफार्मर में जाएगी, बारह वोल्ट ट्रांसफार्मर में न्यूट्रल सप्लाई, तो यहाँ पे हमको देना है। इसमें दो पोल जिधर पे होगी दोस्तों वो हमारा इनपुट के लिए है, और जिधर पे तीन पोल होती है दोस्तों वो हमारा आउटपुट पे है। आपको न्यूट्रल देना है इनपुट में, यानी जिधर पे दो पोल होगी वहाँ पे किसी भी एक पोल में आप न्यूट्रल सप्लाई दे देंगे।
उसके बाद उस वायर को हम सीधा लेके आएंगे दोस्तों इस तरह से, और डायरेक्टली दोस्तों इसको हम लगा देंगे वोल्टमीटर के दोनों पॉइंट में से किसी भी एक पॉइंट में। और उस वायर को बिना काटे ही हम दोस्तों सीधा लेके चले जाएंगे एलईडी बल्ब पे और मिडिल पे इसको सोल्डरिंग कर देंगे। ये हो जाएगी इसका कॉमन यानी न्यूट्रल। ये देखिए इस तरह से ये सारी सर्किट में न्यूट्रल सप्लाई कंप्लीट हो जाती है इस तरह से। आप देखिए दोस्तों हम इसमें नीचे जो हमारा पॉइंट निकल के आती है रिले का आउटपुट के लिए यहाँ पे हम वायर लगाएंगे। इसमें से जो जो सबसे मोटा वायर है दोस्तों वो हमारा आउटपुट के लिए जाएगी। इससे हमारा लाइन दोस्तों आउट होगी, यानी जो स्टेबलाइजर हम वोल्टेज बढ़ाएंगे वो यहाँ से आउट हो जाएगी। उसके बाद जो दो वायर यहाँ पे हमने एक ही पॉइंट से निकाला है, इसमें से एक हम लगा देंगे मीटर स्विच में, यानी ऑन पुश पे लगा दिया देखिए। और वहाँ से एक दूसरा वायर हम लेके आएंगे जो हमारा मीटर पे जाएगी। यहाँ से हम स्विच प्रेस करके जो है आउटपुट वोल्टेज देख सकेंगे मीटर में। ये देखिए ये वाला पॉइंट पे हमने लगाएंगे जो हमारा मीटर को शो करने के लिए लगाया गया है। तो इधर पे हमने इस मीटर का दूसरा पॉइंट में इसको सोल्डरिंग कर देते हैं। ये देखिए उसके बाद जो दूसरा वायर बा-, बाकी है दोस्तों, तीसरा वायर, उसको हमको लगाना है ऑफ पुश में, यानी रीसेट बटन के कोनो किसी भी एक पॉइंट पे लगा देना है, गोल वाला पॉइंट में इसमें लगाना है। तो इधर पे हमने एक पॉइंट पे लगा देते हैं, फिर दूसरा पॉइंट पे भी आपको एक वायर लगाना है यहाँ से। और इसमें जो दूसरा वायर निकाल कर गया है दोस्तों, ये सीधा हमारा चला जाएगी 12 वोल्ट ट्रांसफार्मर की इनपुट लाइन में। अब देखिए दोस्तों हमको इनपुट सप्लाई देना है, तो इनपुट सप्लाई हम कहाँ से देंगे, ये देखिए इसके नीचे वाला जो पॉइंट है इसमें हम ये हमारा इनपुट लाइन के लिए निकल जाती है। अब हम 12 वोल्ट सर्किट के लिए सर्किट बनाएंगे। इसके लिए दो डायोड हम ले लेते हैं और इसके बाद जो इसका पॉजिटिव साइड है यानी वाइट वाला जो दाग है दोस्तों, उस दोनों को हम एक साथ में यहाँ पे जोड़ देंगे। देखिए इस तरह से इसको आपस में जोड़ दिया। अब यहाँ के हम कैपेसिटर लिया है दोस्तों, कैपेसिटर का जो पॉजिटिव पॉइंट है उसको हमने ऊपर पे लगा दिया पॉजिटिव पे, और नेगेटिव खाली रहेगी। अब देखिए इसको किस तरह से हमको ट्रांसफार्मर में लगाना है। यहाँ से दोस्तों जो नेगेटिव पॉइंट है उसको हमको मिडिल पे लगा देना है इस तरह से। देखिए नेगेटिव पे आपको एक माइनस वाला दाग दिखाई देगी। उसके बाद देखिए नेगेटिव से हमने और एक वायर निकाल आया है जो बारह वोल्ट सर्किट के लिए जाएगी। और उसके बाद बाकी बारह वोल्ट का जो आउटपुट में दो पोल है दोस्तों, उसमें से जो डायोड डायोड हमने लगाया दो डायोड, उसको आप किसी भी साइड में किसी को भी लगा सकते हो, दोनों को एक सोल्डरिंग कर देना है। दोनों लेग आपको यहाँ पे सोल्डरिंग करना है। देखिए इस तरह से ये कंप्लीट होती है। अब ये बारह वोल्ट सर्किट में हमको ये रिले लगाना है।
किस तरह से आप लगाएंगे देखिए, जो तीन वाला तीनों पॉइंट एक साथ है दोस्तों, उसमें से जो हमारा बाईं हाथ की तरफ जो पिन है उसको, उसको हमने जो रिले का दो पिन यहाँ पे निकल गया है तो उसमें से जो नेगेटिव वाला है यानी माइनस वाला वहाँ पे हमने लगा देना है इस न्यूट्रल पे इस तरह से। और उसके बाद हम फिर से हम दो डायोड लेंगे और इसको भी उसी तरह से देखिए एक साथ में पॉजिटिव के साइड में इस तरह से जोड़ देना है, देखिए इस तरह से। उसके बाद इसका हम सर्किट में जो नेगेटिव वाला पॉइंट है, सॉरी दोस्तों यहाँ पे जो रिले का दूसरा पॉइंट है वहाँ से लगा दिया। उसके बाद जो पॉजिटिव पॉइंट है उसको आपको इस चाइना रिले की दोस्तों राइट साइड में लगा देना है इस तरह से। और पिछले हिस्से को भी इस तरह से आपको इसका इस पोल में इस तरह सेट कर देना है। देखिए अच्छे तरह सब देख लीजिए कि इस तरह से कनेक्शन करना है आपको। ये देखिए अब हम क्या करेंगे, देखिए जो बड़ा वाला रेजिस्टेंस है यहाँ पे, इस रेजिस्टेंस की इस पोजीशन से यहाँ पे हमको एक जंपर लगाना है जो 12 वोल्ट के लिए आएगी इस सर्किट में। देखिए इस तरह से आपको एक जंपर लगा देना है। अब हम क्या करेंगे, देखिए जो मिडिल में दोस्तों हमने वायर निकाला था एक 12 वोल्ट की मिडिल से, उसको सीधा हमने यहाँ पे सर्किट में जो न्यूट्रल पोजीशन न्यूट्रल पॉइंट है वहाँ पे लगा देना है। उसके बाद बारह वोल्ट के दोनों साइड में से किसी भी एक साइड से एक वायर आप सोल्डरिंग कर लीजिए जो 12 वोल्ट वोल्टेज आएगी और इस सर्किट में सप्लाई आएगी। देखिए इसमें आपको 12 वोल्ट लिखाई दिखाई देगी। जो जंपर हमने बनाया है उस जंपर में से इसको जोड़ देना है। तो यहाँ पे एक साइड में हमने लगा दिया नीचे जो 12 वोल्ट यहाँ पे आएगी और यहाँ पे सप्लाई आ जाएगी। देखिए इस तरह से हमने 12 वोल्ट पे लगा दिया इसको। अब देखिए दोस्तों इसमें जो मिडिल में है पॉजिटिव, इस मिडिल में से एक वायर सोल्डरिंग करना है फिर से। और इसको हमने ये जो चाइना रिले है दोस्तों, चाइना रिले के जो मिडिल में जो एक पिन रहेगी उसके साथ इसको सोल्डरिंग कर देना है इस तरह से। देखिए उसके बाद जो हमारा रिले है दोस्तों, टू रिले, उसके कॉइल होती है, उस कॉइल की दो वायर होती है। इस दोनों वायर में से दोस्तों दो वायर हमको सोल्डरिंग करना है कॉइल में सप्लाई देने के लिए, तो हम सोल्डरिंग कर लेते हैं। ये जो है दोस्तों 12 वोल्ट कॉइल है, इसमें 12 वोल्ट सप्लाई जाएगी। देखिए हमने एक वायर यहाँ पे सोल्डरिंग कर लिया, अब दूसरा वायर भी यहाँ पे सोल्डरिंग करेंगे।
अब इस दो वायर दोस्तों यहाँ पे देखिए सोल्डरिंग हो चुकी है। इस दोनों कॉइल से जो दो वायर है दोनों कॉइल से हमने यहाँ पे एक कॉइल में दो वायर होती है, तो देखिए एक को हमने यहाँ पे सीधा लगा देंगे दोस्तों। बारह वोल्ट के जो मिडिल में नेगेटिव है दोस्तों, इधर से कॉइल में नेगेटिव यानी न्यूट्रल चला जाएगी। बारह वोल्ट के मिडिल से दोस्तों जो पॉइंट है वहाँ से जीरो है, यहाँ से दोस्तों न्यूट्रल चला जाएगी कॉइल में। और जो दूसरा है दोस्तों देखिए यहाँ से इस डायोड में से एक सप्लाई चला जाएगी इस तरह से। तो इस तरह से दोस्तों इसका वायरिंग बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है इस साइड। अब हम बैक साइड में जाएंगे और बैक साइड में कुछ आपको सेटअप करना है। देखिए बैक साइड में हमने आ चुकी है। अब यहाँ पे इनपुट आउटपुट आपको सेट करना है दोस्तों। तो जो यहाँ पे दो बार आप देख रहे हैं दोस्तों जो न्यूट्रल है उसको एक इनपुट पे एक आउटपुट पे आपको लगाना है। तो यहाँ पे हमने एक आउटपुट पे जल्दी से लगा देते हैं न्यूट्रल, इसमें न्यूट्रल सप्लाई जाएगी। उसके बाद देखिए इसका जो दूसरा वायर है उसको भी हम एक इनपुट पे लगा देते हैं। इस तरह से एक इनपुट पे एक आउटपुट पे हमारा न्यूट्रल सप्लाई जाएगी और इस कॉमन वायर पे ट्रांसफार्मर में इस तरह से। उसके बाद देखिए जो हमारा एक नंबर पोल से दोस्तों जो वायर आया था यानी आउटपुट वाला, उस रिले की इस साइड में से ये येलो वाला देखिए ये हमारा आउटपुट के लिए निकल जाती है सीधा। इससे आपको आउटपुट वोल्टेज मिलेगी और इसको इस तरह से हम बाहर निकाल लेते हैं। और आउटपुट में जो एल लिखा है यानी यहाँ पे हम लगा देंगे लाइन, तो लगा दिया। अब दोस्तों देखिए आपको इनपुट लगाना है, अब इनपुट सप्लाई। तो जो हमारा पी लिखा था दोस्तों पी, यानी यहाँ पे हम इनपुट देंगे तो रेड वाला हमारा इनपुट के लिए जाती है। तो ये दोस्तों हमारा कट आउट यानी फ्यूज़ के माध्यम से होके जाएगी। तो हम सबसे पहले इसमें कट आउट में दोनों पोल में से किसी में एक साथ जोड़ देंगे इस तरह से। उसके बाद इसका आउटपुट निकालेंगे और इसको इनपुट सप्लाई के लिए लेके चले जाएंगे। तो यहाँ पे दूसरी पोल से हम एक वायर लगा देते हैं और इस तरह से इसको ला के पीछे से इनपुट सप्लाई के लिए लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से दोस्तों ये कंप्लीट हो जाती है अच्छी तरह से। अब यहाँ पे हमको फ्यूज़ लगा देना है और जो ई लिखा है दोस्तों ये अर्थिंग के लिए, आप बॉडी अर्थिंग लगा सकते हो एक, यानी यहाँ से एक वायर ला के आप बॉडी के साथ अटैच कर सकते हो कहाँ कहीं पे जगह में। अब जल्दी से दोस्तों हम यहाँ पे इसका अच्छी तरह से सेट कर देते हैं वायर को पीवीसी टाई की मदद से, तब जाकि हमारा वायर इधर उधर बिखर के ना रहे और देखने में भी अच्छा लगे। और इस तरह से हमको इसको अच्छी तरह सेट कर लेना है।
अब देखिए दोस्तों, हम इसमें ऑटो काट सेट करेंगे। सब कुछ कंप्लीट हो चुकी है अच्छी तरह से। अब हम इसको ऑटो काट सेट करेंगे, वोल्टेज सेट करेंगे। अब देखिए इनपुट में हमने यहाँ पे लगा दिया है एक इन न्यूट्रल पे एक लाइन पे इनपुट सप्लाई यहाँ पे देंगे। तो आइए अब इनपुट सप्लाई यहाँ पे देते देखिए इनपुट सप्लाई दे चुकी हूँ और यहाँ पे ग्रीन लाइट चल रहा है। अब मीटर शो करते हैं, देखिए आपको यहाँ पे मीटर दिखाई देगी। हमने एक घाट यहाँ पे भरा दिया 200, अब फिर से एक घाट दिया, देखिए 230 के आसपास है। अब हम इसको कट करेंगे। कट करने के लिए देखिए दोस्तों, आपको इसमें एक पिसेट दिया गया है। अगर आपको उल्टी तरफ घुमाएंगे तो ये कट हो जाएगी और सीधी तरफ घुमाएंगे तो वोल्टेज बढ़ेगी। तो हमको इसको कट करना है ताकि 220 में सेट हो सके। देखिए उल्टी तरफ हमने धीरे धीरे घुमाना है, उल्टी तरफ यानी एंटी क्लॉक वाइज। देखिए कट हो गया, रेड वाला हमारा यहाँ पे लाइट जल गया है। यानी ये दोस्तों 220 वोल्ट पे ये कट हो जाएगी। और आपको देखिए अब इसको प्रेस करेंगे तो ये नहीं कट होगी। आपको एक घाट यहाँ पे कमाना है, इस तरह से रोटर में रोटर स्विच आप एक घाट कमा देना है और इसको प्रेस करना है। तो ये देखिए कट कट जाएगी और यहाँ पे ग्रीन लाइट फिर से शो होने लगेगी, यानी हमारा मेन लाइन चल रहा है। तो इस तरह से दोस्तों आप ऑटो कट वोल्टेज बढ़ा सकते हो, घटा सकते हो और जैसे ही ज़्यादा हो जाएगी देखिए कट हो जाएगी इस तरह से। बहुत ही आसान है दोस्तों मैनुअल स्टेबलाइजर सेट करने में और वायरिंग करने में। जैसे ही दोस्तों 220 से ज़्यादा हो जाएगी ये हमारा कट हो जाएगी, देखिए इस तरह से, है ना। इस तरह से आप दोस्तों स्टेबलाइजर को सेट कर सकते हो। इसमें दोस्तों क्या होगी, जब आपको रेड वाला बटन जलेगी दोस्तों तब आपको जो मेन लाइन है वो आपको इस relay से बाईपास होकर मेन लाइन सप्लाई देगी और जब वो ग्रीन लाइट जलेगी तो आपको स्टेबलाइजर से बढ़ाई हुई वोल्टेज मिलेगी। लेकिन ये अगर ऑटो कट होके रहेगी दोस्तों कितने भी टाइम रह जाएंगे आपको कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ट्रांसफार्मर की जलने की कोई खतरा नहीं रहती है। इस तरह से इसको वायरिंग करने में जो एक ऑटो रिवर्स सिस्टम स्टेबलाइजर है दोस्तों। इस तरह से आप इसको वायरिंग कर सकते हो, वही हंड्रेड परसेंट वर्किंग करेगी और बहुत अच्छी सर्विस देते हैं। हम खुद इसको यूज़ करते हैं इस वायरिंग को और ये आपको अच्छी तरह से दोस्तों हेल्प मिलेगी। और नेक्स्ट वीडियो में हम डायग्राम लेके आएंगे ताकि आप और भी आसानी से इसका वायरिंग कर सके, आपको समझ में आ जाए। आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगी। अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए वीडियो को और चैनल में आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि हमारा अगली वीडियो भी आपको आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए इतना ही। Thanks for watching my video, धन्यवाद।